ऐसे
Welcome to Achievers Point Saroa.
ऐसी
Achievers Point Saroa में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि क्यों HPDELED 2020 का result नहीं आ रहा है, आखिर कब आएगा result, आखिर इतनी देरी क्यों, कितनी जाएगी मेरिट।
इसमें।
इस तरह के प्रश्न आपके मन में आ रहे होंगे, आने भी वाजिब है। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए हम आपके लिए लाए हैं ये वीडियो। तो वीडियो को एंड तक देखें, अच्छी लगे तो लाइक करें, अच्छी ना लगे तो डिसलाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, इसमें जो फर्स्ट रीज़न है वो है प्रोसीजर ऑफ काउंसलिंग। एक्चुअल में ऐसा होता है कि जो एचपी बॉस है, जो काउंसलिंग अमूमन ऑफलाइन होती है। एचपी बॉस जो भी एस्पायरेंट्स होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, उनको कॉल लेटर भेजता है और उनकी काउंसलिंग ऑफलाइन तरीके से कॉलेजेस या डाइट में होती है। परंतु इस बार ऐसा नहीं है, क्योंकि पूरे देश में ही नहीं बल्कि हिमाचल में भी कोरोना केसेस बढ़ रहे हैं, जिस कारण ऑफलाइन काउंसलिंग होने के चांसेस थोड़े कम हैं। तो हो सकता है काउंसलिंग ऑनलाइन हो। तो सेकंड जो इसका रीज़न है, Corona cases are increasing day by day in HP as well as in India. जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना कोविड नाइन्टीन के जो केसेस है वो दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं, जिसके कारण कई बोर्ड, कमीशंस और हमीरपुर बोर्ड जो है अपने एग्ज़ाम्स के शेड्यूल में चेंजेस ला रहा है। कभी एग्ज़ाम्स स्थगित किए जा रहे हैं तो कभी एग्ज़ाम्स पे रोक लग रही है। यह भी एक कारण हो सकता है कि काउंसलिंग नहीं हो पा रही, result नहीं आ रहा है, क्योंकि कई कॉलेजेस और इंस्टीट्यूशंस क्वारंटाइन सेंटर के रूप में चेंज कर दिए गए हैं। तो ये रीज़न भी है कि एचपी बॉस जो है result डिक्लेयर नहीं कर पा रहा है। एंड थर्ड और सबसे जो इम्पोर्टेंट रीज़न है वो है न्यू एजुकेशन पॉलिसी। जैसा कि आप जानते होंगे कि हाल ही में न्यू एजुकेशन पॉलिसी अभी आई है इंडिया में, तो इसके बारे में भी अभी संशय है कि क्या न्यू एजुकेशन पॉलिसी इसी साल लागू करनी है। तो हो सकता है न्यू एजुकेशन पॉलिसी की वजह से भी डीएलएड के कोर्स में कोई चेंजेस करने हो, या हो सकता है काउंसलिंग प्रोसीजर में कुछ नए चेंजेस लाने हो, तो इसकी वजह से भी हो सकता है कि एचपी बॉस result डिक्लेयर नहीं कर पा रहा हो।
और काफ़ी स्टूडेंट्स ये भी पूछ रहे हैं कि मेरिट कितनी रहेगी, आ, कितने से हमें गवर्नमेंट सीट मिलेगी। तो स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहूँगा, जिस भी एस्पायरेंट, जिस भी स्टूडेंट के साठ या इससे ज़्यादा नंबर बन रहे हैं उसको जो है गवर्नमेंट सीट मिलना तय है। तो ज़्यादा पैनिक ना हो, रिज़ल्ट जब भी आएगा आपके हित में ही आएगा और ज़्यादा पैनिक ना हो। एचपी बॉस बहुत जल्द रिज़ल्ट डिक्लेयर कर देगा और आई होप कि आप सभी को गवर्नमेंट सीट्स मिले। पिछले कुछ वीडियोस में कुछ स्टूडेंट्स ने ये भी पूछा कि what is the difference between government seat and private seat. कुछ स्टूडेंट्स की क्वेरी थी कि गवर्नमेंट सीट और प्राइवेट सीट में क्या फ़र्क होता है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि गवर्नमेंट सीट अगर आपको मिलती है तो आपकी जो jbt या डीएलएड कोर्स होगा वो डाइट से होगा। इसमें सिर्फ एक ही डिफरेंस रहता है कि आपकी जो फ़ीस है जो डाइट में बहुत कम होती है, ना कि बराबर होती है। और इसके अगर विपरीत जो प्राइवेट सीट है वो जो है आपको प्राइवेट कॉलेज में मिलेगी और इसमें आपकी जो फ़ीस है वो ज़्यादा होगी और अकॉर्डिंग टू प्राइवेट जो कॉलेज है उसकी फैकल्टी, उनकी क्या सैलरीज़ है या वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, उसके बेस पर आधारित होती है। प्राइवेट सीट की फ़ीस की रेंज पच्चीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार तक रह सकती है इस बार। और कुछ स्टूडेंट्स ये भी पूछ रहे थे कि अगर हम डीएलएड प्राइवेट कॉलेज से करेंगे तो क्या हमें फ्यूचर में कोई जॉब लेने में प्रॉब्लम होगी। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा, आप jbt DElEd कोर्स चाहे डाइट से करो या प्राइवेट कॉलेज से करो, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसके पश्चात आपको जब आपका डीएलएड कोर्स ख़त्म होगा उसके बाद आपको टैट देना पड़ेगा। अगर टैट में प्राइवेट कॉलेज हो या गवर्नमेंट कॉलेज का हो, यानी जिसको डाइट कहते हैं, कोई भी अभ्यर्थी पास होता है उसके बाद कमीशन होता है और कमीशन जो कोई भी क्रैक करता है उसको गवर्नमेंट जॉब मिलती है, चाहे उसने डीएलएड डाइट से की हो या प्राइवेट सीट से। तो दोस्तों इसमें कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो कि अगर प्राइवेट से करेंगे तो कोई दिक्कत आएगी या गवर्नमेंट से करेंगे तो उसमें कोई हेल्प मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और Achievers Point Saroa को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Stay safe, stay at home. Thank you. जय हिंद, जय भारत।